हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को बहुत बहुत स्वागत है हमारे C Tech channel में। फ्रेंड्स, आज के वीडियो excel के ऊपर है। यदि आप excel में बिगनर हैं तो आप इस वीडियो को बिल्कुल मत मिस कीजिएगा और कंटिन्यू पूरा देखिएगा, इससे आपको काफ़ी फायदा होगा। तो चलिए फ्रेंड्स, डायरेक्ट excel पे आपको लेकर चलता हूँ, आपको बताता हूँ कि आज का टॉपिक क्या है और इससे आप किस तरह से फ़ायदा उठा सकते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए कि मैं कुछ यहाँ पर डेटा टाइप कर रखा हूँ। sum if formula हम यहाँ पर लगाने वाले हैं और आपको पूरी तरह से समझाएंगे कि sum if जो फंक्शन है, फार्मूला किस तरह से काम करता है और इसका आप किस तरह से फ़ायदा उठा सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर मेरे पास कुछ डेटा है, सीरियल नंबर, नेम और यहाँ पर कुछ प्रोडक्शन क्वांटिटी है, वर्किंग आवर्स है, वजह से और टोटल पे है। तो इस तरह से डेटा यहाँ पर टाइप है, आप देख सकते हैं। इसमें देखिए कुछ मिक्स डाटा है, इसमें कुछ मेल भी हैं, कुछ फीमेल है। तो हम चाहते हैं कि फीमेल ने कितना प्रोडक्शन निकाला और मेल ने टोटल कितना प्रोडक्शन निकाला है। तो इस तरह से हम कैसे फार्मूला लगाएं कि मेल का अलग रिजल्ट आ जाए और फीमेल का अलग रिजल्ट आ जाए। तो देखिए इसके लिए आपको sum if का फार्मूला लगाना होगा। कैसे लगता है देखिए, यहाँ पर क्लिक कीजिए, इक्वल, इक्वल हमने टाइप कर लिया। इक्वल के बाद में हम टाइप करेंगे sum if, sum if bracket, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए रेंज आ रहा है, तो रेंज के लिए हम सेलेक्ट करेंगे उसको जहाँ पर मेल और फीमेल लिखना है, लिखा हुआ है, क्योंकि हमें मेल और फीमेल को अलग करना है, इसलिए हम मेल और फीमेल वाले लिस्ट को टारगेट करेंगे जो कॉलम है। तो हम यहाँ से इस तरह से इसको सेलेक्ट कर लिया, सभी को सेलेक्ट करना है, ऑल सेलेक्ट कर लिया। ये नहीं कि आप सिर्फ मेल और फीमेल को सेलेक्ट कीजिए, ऐसा नहीं, हमने सभी को सेलेक्ट कर लिया। सेलेक्ट करने के बाद में हम यहाँ पर सिंपल कॉमा करेंगे और इन्वर्टेड कॉमा और इक्वल बराबर, बराबर में हमें क्या देना है, तो हम फीमेल एम्प्लॉयर को काउंट कर रहे हैं तो हम यहाँ पर F प्रेस करेंगे, क्योंकि इस लिस्ट में जो, जो भी नाम लिखा हो, यदि मेल पूरा लिखा हो तो फार्मूले में आपको पूरा मेल लिखना होगा। यदि सिर्फ F लिखा हुआ है, चाहे तो M लिखा हुआ है, तो फार्मूले में सिर्फ M टाइप करना होगा। तो जिस तरह से आप यहाँ पर टाइप किए हैं M F, तो इस तरह से फार्मूले में भी टाइप कीजिए। तो मैं यहाँ पर F टाइप किया हूँ तो मैं फार्मूले में F टाइप कर देता हूँ, F inverted comma close and comma. हमने इतना एरिया कंप्लीट कर लिया इसके लिए। उसके बाद में क्या काउंट करना है, फीमेल एम्प्लॉयर को क्या काउंट कराना है आपने कि कितने फीमेल एम्प्लॉयर हैं या कितने प्रोडक्शन निकाले हैं, जो भी आपको काउंट कराना है। जैसे कि मुझे प्रोडक्शन काउंट कराना है कि कितने प्रोडक्शन निकाले हैं, तो मैं यहाँ से प्रोडक्शन को सिलेक्ट करूँगा। तो प्रोडक्शन निकालना है तो वर्किंग आवर्स निकालना है तो वर्किंग आवर्स को यहाँ से यहाँ तक सेलेक्ट कर लीजिए। जो भी निकालना है आप ऊपर से नीचे तक पूरा लास्ट तक सेलेक्ट कर लीजिए। तो मुझे प्रोडक्शन क्वान्टिटी करना है कि फीमेल ने कितना काउंट किया और निकाला है प्रोडक्शन, तो हम इस तरह से इसको सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट कर लिया। सेलेक्ट करने के बाद में सिंपल ब्रैकेट क्लोज, आप फार्मूले को देख सकते हैं। उसके बाद में एंटर कर देंगे। तो देखिए यहाँ पर जो आ रहा है 48 प्रोडक्शन फीमेल ने निकाला है। हम यहाँ से सिंपल चाहे तो कैलकुलेटर करके देख सकते हैं कि आंसर सही है या गलत है। 14 plus 11 plus 13 plus 10 plus 48, बिल्कुल सही है। तो फ्रेंड्स हमने जो फीमेल एम्प्लॉय का जो प्रोडक्शन था हमने निकाल लिया। अब हमें मेल का निकालना है, तो मेल के भी सेम फार्मूला लगेगा। तो चलिए equal sum if bracket select comma inverted comma equal M male inverted comma close and comma, ठीक है। उसके बाद में हम फिर से प्रोडक्शन को इस तरह से सेलेक्ट कर लेंगे और ब्रैकेट क्लोज एंटर। तो मेल ने 73 प्रोडक्शन को मतलब क्वान्टिटी बनाया निकाला जो भी है, तो 73 है। तो फील एम्प्लॉय फीमेल एम्प्लॉय 48 और मेल एम्प्लॉय 73। यदि हम यहाँ से कुछ डेटा चेंज करते हैं, जैसे कि फीमेल को 11 को 12 करते हैं तो क्या बदलता है, तो देखिए 49 हो गया। तो 49 हो गया, तो बिल्कुल सही से फार्मूला काम कर रहा है। तो इस तरह से फ्रेंड्स बहुत सारा डेटा रहेगा, तो आप उसमें से चाहे तो मान लीजिए किसी को ऐसा कोई डेटा लेजर बना रहे हैं, पेमेंट पेमेंट किए हैं, रिसीप्ट किए हैं, तो आप इसमें अलग अलग फिल्टर कर सकते हैं कि आप टोटल कितना पेमेंट किए हैं और टोटल कितना रिसीव किए हैं। इस तरह से बहुत जगह पे sum if का फार्मूला काम आ जाता है। मैं एग्जाम्पल के लिए इस सीट पे आपको बता रहा हूँ, और फ्रेंड्स यह जो वीडियो है बिगनर्स के लिए है, और जो एक्सपर्ट होंगे उनको तो पता होगा इस फार्मूले के बारे में, वो जानते होंगे। अब फ्रेंड्स एक और मैं यहाँ पर बताता हूँ ड्रॉप डाउन लिस्ट बनाकर किस तरह से इस फार्मूले को लगाया जा सकता है। तो यहाँ पर चलिए क्लिक करते हैं, डाटा पे जाते हैं, डाटा के बाद में डाटा वैलिडेशन और डाटा वैलिडेशन, उसके बाद में एनी वैल्यू की जगह पे हम यहाँ से लिस्ट को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर हम सिंपल एम कॉमा एफ टाइप कर देते हैं और ओके कर देते हैं। तो देखिए क्या एम और एफ का ड्रॉप डाउन लिस्ट बन गया, तो बन गया बिल्कुल, एम का भी बन गया और फीमेल का एफ का भी बन गया। तो फ्रेंड्स हमने ड्रॉप डाउन तो बना लिया। अब हम यहाँ पर चाहते हैं कि ड्रॉप डाउन के अकॉर्डिंग यहाँ पर डेटा आए फीमेल या मेल का क्वांटिटी या कुछ भी जो भी हम फार्मूला में लगाएंगे। तो चलिए यहाँ पे क्लिक कर लिए और उसके बाद में फार्मूला लगाते हैं equal sum if, sum if bracket start और रेंज हम ले लेते हैं, इसी को सिलेक्ट कर लिए इस तरह से। सेलेक्ट करने के बाद में यहाँ से सिंपल कॉमा दे देंगे और ड्रॉप डाउन हमने कहाँ बनाया है, तो ड्रॉप डाउन हमने इस सेल में बनाया है, तो इस सेल को हम सिलेक्ट कर लेंगे क्योंकि इस सेल के अकॉर्डिंग हमारा ड्रॉप डाउन आएगा, तो हम इस सेल को सिलेक्ट कर लेते हैं। डी सेवन कॉमा और जहाँ जिसके अकॉर्डिंग आपको निकालना है रिजल्ट, तो हमें प्रोडक्शन का रिजल्ट निकालना है तो हम इसको ऐसे सेलेक्ट कर लेंगे और उसके बाद में ब्रैकेट क्लोज कर देंगे। तो बहुत ज़्यादा सिंपल है, आपको दो लाइनों को पहले इसको सेलेक्ट कर लेना है, उसके बाद में आपको जो डेटा चाहिए जिसका, जिसमें को प्लस कराना है फिल्टर करा के उसको सेलेक्ट कर लीजिए। इसके बीच में जो है आप जो ड्रॉप डाउन का, जो जिस सेल में ड्रॉप डाउन बनाए हैं उस सेल को आप सेलेक्ट कर लीजिए। तो सिंपल है, तो यहाँ से एंटर कर लीजिए। तो देखिए मेल 73, यदि मैं एक फीमेल करता हूँ तो क्या डेटा बदलता है, तो यहाँ से मैं फीमेल किया तो देखिए 49 हो गया, मेल 73, फीमेल 49। तो इस तरह से डेटा चेंज हो रहा है। तो आप समझ सकते हैं कि किस तरह से sum if को फार्मूला लगाया गया और इसका क्या फ़ायदा है। इसमें छोड़ कम डेटा हो, 10-15 हो तो ज़्यादा फ़ायदा नहीं है। जब हज़ारों का काउंटिंग में डेटा हो, बहुत लंबा चौड़ा डेटा हो, तो इसका आपको फ़ायदा बहुत ज़्यादा मिल सकता है। अब फ्रेंड्स हम यहाँ पर टोटल कर सकते हैं, तो यहाँ पर क्लिक करते हैं और इक्वल प्लस प्लस एंटर, तो 122 आ गया। तो फ्रेंड्स बताइए कि आप लोग को यह छोटा सा इन्फॉर्मेशन आपको कैसा लगा। यदि अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सअप और फेसबुक पे। ज़्यादातर फ्रेंड्स यदि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल बटन दबाइए। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।